बाड़मेर लोकसभा सीट पर अब मुकाबला त्रिकोणीय बन गया है। शिव से निर्दलीय विधायक रविंद्र सिंह भाटी ने मंगलवार को सर्व समाज के साथ मीटिंग की। बाड़मेर के गेहूं रोड स्थित आलोक आश्रम में हुई सर्व समाज की बैठक में उन्होंने लोकसभा चुनाव लड़ने का ऐलान किया। बाड़मेर जैसलमेर बालोतरा लोकसभा सीट से रविंद्र सिंह भाटी ने निर्दलीय चुनाव लड़ने का ऐलान किया है। वो 4 अप्रैल को अपना नामांकन दाखिल करेंगे। जानकारी के अनुसार रविंद्र सिंह भाटी ने जय नारायण व्यास यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएशन की है। 2019 में भाटी ने छात्र संघ अध्यक्ष पद पर निर्दलीय चुनाव लड़ा और जीत हासिल की। इसके बाद वे लगातार बाड़मेर जैसलमेर की राजनीति में सक्रिय रहे। राजस्थान में 2023 के विधानसभा चुनाव से पहले वो भारतीय जनता पार्टी में शामिल हुए थे। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार उन्होंने भाजपा से शिव विधानसभा से टिकट की मांग की थी, लेकिन BJP ने उन्हें टिकट नहीं दिया, जिसके बाद महज 10 दिनों में उन्होंने BJP छोड़ दी और निर्दलीय चुनाव लड़कर जीत हासिल की। ऐसे में इस बार अगर वह निर्दलीय चुनाव लड़ते हैं तो BJP की टेंशन बढ़ सकती है। रविंद्र सिंह भाटी का जन समर्थन BJP विधानसभा चुनाव में देख चुकी है। बीते दिनों तक राजनीतिक गलियारों में BJP द्वारा उन्हें बाड़मेर जैसलमेर बालोतरा सीट से अपना लोकसभा उम्मीदवार बनाने की अटकलें तेज थी, लेकिन BJP ने उन्हें टिकट न देकर सांसद और केंद्र मंत्री कैलाश चौधरी को अपना उम्मीदवार बनाया है। राजस्थान के सीएम भजनलाल शर्मा, प्रदेश भाजपा अध्यक्ष सीपी जोशी समेत वरिष्ठ BJP के नेताओं के साथ रविंद्र सिंह भाटी ने बैठक की। बैठक के बाद उन्होंने निर्दलीय लोकसभा चुनाव लड़ने का निर्णय लिया है। आंकड़ों पर गौर करें तो 2019 में बाड़मेर जैसलमेर लोकसभा सीट पर BJP के कैलाश चौधरी ने कांग्रेस के मानवेंद्र सिंह को कुल 3,23,808 वोटों से हराया था। कैलाश चौधरी को कुल 8,46,526 वोट मिले थे, जबकि मानवेंद्र सिंह ने 5,22,718 वोट हासिल किए थे। अब देखना दिलचस्प होगा कि क्या रविंद्र सिंह भाटी को कितना जनसमर्थन हासिल होता है, लेकिन रिजल्ट चाहे जो भी हो, BJP की टेंशन तो बढ़नी लाजमी है।